नमस्कार जी यूपी के मुख्यमंत्री स्रिमान योगी आदितेनाद जी संसद में मेरे साथी हमारी युवा मित्र बाई हरी द्विवेदी जी विविन्न खेलों के खिलाडी राज्य सरकार के मंत्री गर्ण विदायक गर्ण अन्य सभी जन प्रतिनी जी अन्य सभी वरिष्ट महानुभाव और विशाल संग्या में मैं देख रहाँ चारो तरफ नवजवान ही नवजवान है मेरे प्यारे भाईयों और बहनों यह हमारी बस्ती महर्ची विशिष्ट की पावन धर्ती है स्रम और साधना तप और त्याग की धर्ती है और एक खिलाड़ी के लिए उसका खेल भी एक साधना ही है एक तपस्या है और जिसमें वो अपने आपको तपाता रहता है और सफल खिलाड़ी का फोकस भी बहुत सटीक होता है और तब जाकर के एक के बाद एक नएने पड़ाव पर विजय श्री प्रात्य करता हुआ वो आगे बढ़ता है सिद्धी हासिल करती है मुझे खुशी है कि बस्ती में हमारे संसत के साथी बाई हरी दुवेदी जी की मेहनत से इतने विशाल खेल महाकुम का आयोजन हो रहा है भारत के खेलों में परंपरागत पारंगत स्थानिय खिलाडियों को ये खेल महाकुम नई उडान का आउसर देंगे मुझे बताया गया है कि भारत के करीब करीब दो सो साउसदों ने अपने यहां इसी तरह MP खेल स्परधा आयोजित की है जिसमें हजारों युवाओं ने हिस्सा लिया है मैं भी एक साउसद हूँ काशी का साउसद हूँ तो मेरे काशी के साउसद ये ख्षेतन मैं भी ऐसा खेल स्परधाओं का ख्षेल सिला चल पड़ा है इसी तरह के खेल महाकुम अने एक स्थानों पर कराकर MP खेल स्परधा कराकर सभी साउसद नई पड़ी का भविश्य गढ़ने का काम कर रहे हैं साउसद खेल महाकुम में अच्छा प्रदर्शन करने वाले युवा खिलाडियों को Sports Authority of India के Training Centers में आगे की ट्रेनिंग के लिए भी चुना जा रहा है इससे देश की युवा शक्ति को बहुत लाब होगा इस महाकुम में ही 40,000 से जादा युवा हिस्सा ले रहे हैं और मुझे बताया गया के पिछले साल की तुलना में ये तीन गुना जादा है मैं आप सभी को मेरे सभी वा दोस्तों को इन खेलों के लिए देर सारी शुबकावनाय देता हूँ अभी मुझे खोखो देखने का आउसर मिला हमारी बेटियां जिस्त चत्तुराई के साथ और टीम के साथ पूरी तरह टीम स्पिरिट से खेल रही थी वाकई बढ़ा आनन्द आ रहा था देख करके खेल को मैं जानता नहीं मेरी ताली आपको सुनाई दे रही थे और नहीं दे रही थी लेकिन एक बड़िया खेल खेलने के लिए और मुझे भी खोखो के खेल का आनन्द प्राप्त करने का आउसर देने के लिए मैं इन सभी बेटियों के बढ़ाई देता हूँ उनका अभिनंदन करता हूँ साथियों सांसत खेल महाकुम की एक और विशेश बात है इसमें बड़ी संख्या में हमारी बेटियां हिस्सा ले रही है और मुझे विश्वास है बस्ती, पुर्वान्चल, यूपी और देश की बेटियां ऐसे ही राष्ट्रिय अंतराष्ट्रिय प्रतियुगीताओं में अपना दमखन दिखाती रहेगी अभी कुछ दिन पहले ही हमने देखा है कि विमेन अंडर नाइंटीन, टी ट्वेंटी वर्ल कम पें हमारे देश की कप्तान शेफाली वर्मा ने कितना शांदार प्रदसंद किया बेटी शेफाली ने लगातार पांच गेदों में, पांच चोके मारे और फिर ओवर की आखरी गेंद पर चक्का मार कर एक ही ओवर में 26 रंज बना दिये ऐसे ही कितना सारा टेलेंट भारत के कौने कौने में है स्पोर्ट्स टेलेंट को तरासने में तरासने में इस तरह के सांसद खेल महाकुम की बड़ी भूमिका है साथियों एक वक्त था जब स्पोर्ट्स की गिंती एक्स्ट्रा कुरिकुलर एक्टिविटी में के तौर पर हुआ करती थी यानि इसे पढ़ाई से अलग केवल टाइम पास का जरिया समझा जाता था बच्चों को भी यही बताया और यही सिखाया इससे पीडी दर पीडी एक मानसिक्ता समाज के अंदर गर कर गई कि स्पोर्ट उतना जरूरी नहीं है वो जीवन और भविश्य का हिस्सा नहीं है इस मानसिक्ता से देश का बहुत बड़ा नुक्षान हुआ कितने ही सामर्थवान हुआ कितनी ही प्रतिभाए मैदान चे दुर रह गई कि बीते आठ नौ वर्षों में देश ने इस पुरानी सोच को पीछे छोड़कर स्पोर्ट के लिए एक बहतर वातावन बनाने का काम किया है इसलिए अब जहांदा बच्चे और हमारे नौजवान स्पोर्ट को केरियर के विकल्प के तौर पर देखने लगे हैं फिटनेस से लेकर हेल्थ तक टिम बांडिंग से लेकर तनाव मुक्ति के साधन तक प्रोफेशनल सक्सेस से लेकर पर्सनल इंप्रूमेंट तक स्पोर्ट के अलग-अलग फाइदे लोगों को नजर आने लगे हैं और खुशी की बात यह हैं कि माता पिता भी अब स्पोर्ट को गंबीरता से ले रहे हैं यह बड़लाव हमारे समाज के लिए भी अच्छा है स्पोर्ट के लिए भी अच्छा है स्पोर्ट को अब एक सामाजिक प्रतिष्ठा मिलने लगी है और सात्यों लोगों की सोच में आये इस परिवर्तन का सीधा लाब खेल के ख्षेत्र में देश की उपलब्दियों पर दिख रहा है आज भारत लगातार नए नए रिकॉर्ड बना रहा है हमने अलेम्पिक में अब तक का सर्व स्रेष्ठ प्रदर्शन किया परालिम्पिक में भी अब तक का बेस्ट प्रदर्शन किया अलग-अलग खेलों के टूर्णामेंट्स में भारत का प्रदर्शन अब चर्चा का विशे बन रहा है और साथियों मेरे नवजवान साथियों ये तो अभी शुरुवात है अभी हमें और लंबी यात्रा करनी है हमें नए लक्षों को हासिल करना है हमें कई नए रिकॉर्ड बनाने है साथियों स्पोर्ट्स एक स्कील है और एक सभाव भी है स्पोर्ट्स एक टैलेंट है और ये एक संकल्प भी है खेल के विकास में ट्रेनिंग का अपना महत्व है और साथ ही ये भी आवश्रक है कि खेल की प्रतियुगिताएं स्पोर्ट्स टूर्नामेंट्स लगाता चलते रहने चाहिए इससे खेलाडियों को अपने ट्रेनिंग को लगाता टेस्ट करने का मौका मिलता है अलग-अलग शेत्रों में अलग-अलग स्तर पर होने वाली खेल प्रतियुगिताएं खेलाडियों की बहुत मदद करती है इससे खिलाडियों को अपने सामर्थ के बारे में तो पता चलता ही है, वो अपनी खुद की टेकनिक भी डिवलप कर पाता है खिलाडियों के कोचेश को भी पता चलता है कि उसके शिष्य में जिसको उसने सिखाया है अभी कौन सी कमियां रह गई है, कहां सुधार की जरूत है, कहां सामने वाला खिलाडियों पर भारी पड़ रहा है इसलिए ही सांसत महाकुम से लेकर राष्टिय खिलों तक खिलाडियों को जादा से जादा मोके दिये जा रहे है इसलिए ही आज देश में जादा से जादा यूथ गेम्स हो रहे हैं युनिवर्सिटी गेम्स हो रहे हैं, विंटर गेम्स हो रहे हैं, इन गेम्स में हर साल हजारों खिलाड़ी हिस्सा ले रहे हैं खेलो इंडिया भ्यान के तहट हमारी सरकार खिलाडियों को आर्थिक मदद भी दे रही हैं इस समय देश में पचीस सो से जादा एथलेट्स ऐसे हैं, जिनों खेलो इंडिया भ्यान के तहट हर मैने पच्चास हजार रुपिय से जादा दिये जा रहे हैं ऑलिम्पिक में जाने वाले खिलाडियों को हमारी सरकार की टारगेट ऑलिम्पिक पोडियम स्कीम टॉप से बहुत मदद मिल रही हैं इस स्कीम के तहट भी हर महने करीब करीब 500 खिलाडियों को आर्थिक मदद दी जा रही हैं अंतर राष्टिय स्तर के कुछ खिलाडियों की जरूरत को देखते हुए सरकार ने उन्हें धाई करोड रुपिय से लेकर साथ करोड रुपिय तक की मदद की है साथ क्यों आज का नया भारत स्पोर्ट सेक्टर के सामने मौझूद हर चनोति के समाधान का भी प्रयास कर रहा है हमारे खिलाडियों के पास परियाप्त संसादन हो ट्रेनिंग हो टेक्निकल नौलेज हो इंटरनेशनल एक्स्पोजर हो उनके चैन में पारदर्शिता हो इन सभी पर जोर दिया जा रहा है आज बस्ती और ऐसे हे दूसरे जिलों में खेलों से जुड़े इंफ्रासक्टर तयार किये जा रहे हैं स्टेडियम बनाए जा रहे हैं कोचेश की व्यवस्ता की जा रही हैं देश भर में एक हजार से ज़्यादा खेलो इंडिया डिस्ट्रिक सेंटर्स भी बनाए जा रहे हैं, मुझे खुशी है कि इसमें से साथ सो पचास से ज़्यादा सेंटर्स बनकर तैयार भी हो चुके हैं। देश भर के सभी प्लेफिल्ड्स की जियो टैगिंग भी की जा रही हैं, ताकि खिलाडियों को ट्रेनिंग मिलने में परिशानी ना है। सरकार ने नौर्थ इसके युवाओं के लिए मनिपूर में स्पोर्ट उनिवर्सिटी का निर्मान किया है। और यूपी के मिरट में भी स्पोर्ट उनिवर्सिटी का भी निर्मान किया जा रहा है। और मुझे बताया गया है कि यूपी में अनेको नए स्टेडियम तयार हो चुके हैं। खेलों को बढ़ावा देने के लिए यूपी के अनेक जीलों में स्पोर्ट होस्टेल भी चलाए जा रहे हैं। राष्ट्रिय स्टर की सुविधाएं अब स्थानिय स्टर पर पहुंचाने का भी प्रयास है। क्यानी आपके पास मेरे नवजवान साथियों आपके पास अपार अवसर है। अब आपको जीत का जंडा लहराना है। देश का नाम रोशन करना है। साथियों हर खिलाडी जानता है कि उसके लिए फिट रहना कितना जरूरी है और उसमें फिट इंडिया मुमेंट की अपनी भूमी का रही है। फिटनेस पर ध्यान देने के लिए आप सभी एक और काम जुरूर करें। अपने जीवन में योग को शामिल करें। योग से आपका शरीर भी स्वस्त रहेगा और आपका मन भी जागरत रहेगा। इसका राप आपको आपके खेल में भी मिलेगा। इसी तरह हर खिलाडी के लिए पौश्टिक भोजन भी उतना ही जरूरी होता है। इसमें हमारे जो मिलेट्स हैं, हमारा मोटा अनाज जो कहते हैं, मोटे अनाज की बात जो करते हैं, आम तोर पर हमारी यहां गावों में, हर घर में खाया जाता है। यह मिलेट्स की भोजन में बहुत बड़ी भूमिका हो सकती है। आपको पता है कि भारत के कहने पर साल 2023 को इंटरनेशनल येर आप मिलेट्स गोशित किया गया है। अपने डाइट चार्ट में आप मिलेट्स को शामिल करेंगे, तो ये भी आपको बहतर स्वास्त में मदद करेगा। साथियों, मुझे भरोसा है हमारे सभी युवा खेलों से बहुत कुछ मैदान में भी सिखेंगे, जीवन में भी सिखेंगे। और आप ये उर्जा खेल के मैदान से विस्तार होती होती, देश की उर्जा बन जाएगी। मैं हरीश जी को बहुत बढ़ाई देता हूँ, बड़े लगन से इस काम के पीछे वो लगे रहते हैं, इस कार के में लिए पिछली पार्लामेंट में आकर के मेरे से निमंतरन दे गए थे। तो उनका ये जो बस्ती के जवानों के लिए, नवजवानों के लिए दिन रात काम करने का उनका स्वभाव है, वो खेल के मैदान में भी दिखाई दे रहा है, मैं आप सब को बहुत शुप कामनाई देता हूँ, बहुत बहुत धन्यवाद।